अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है TAYYAB AZiZ और आप देख रहे हैं Study Of Bikes। आज की वीडियो में मैं आप फ्रेंड्स को इंजन पर पड़ने वाली एलईडी को इंस्टॉल करने का तरीका बताऊंगा। आजकल बहुत से लोग अपनी बाइक में इंजन पर ये पड़ने वाली लाइट लगवाते हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत लगती है। अब इसको कौन सी ऐसी जगह पर लगाया जाए जहां पर जो इसका फोकस है वो इंजन पर सबसे बेहतर लगे, वो सही जगह मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमने यहाँ पर एलईडी कौन सी यूज़ करनी है। देखिए फ्रेंड्स, आप किसी भी तरह की एलईडी यूज़ कर सकते हैं। अमूमन मार्केट में दो तरह की कॉमन एलईडी होती है, एक ये होती है और एक फ्रेंड्स इस तरह की ट्यूब सी होती है। ये दो जो होती है फ्रेंड्स, ये हर कलर में कॉमनली हर जगह पर बहुत ही कम प्राइस में मिल जाती है। अब मेरे पास फ्रेंड्स इस वक्त ये दो तरह की एलईडी है, एक ये है और एक ये वाली है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जो इंजन पर लाइट है वो काफ़ी ज़्यादा पड़े तो आप उसके लिए ये भी लगा सकते हैं एलईडी, और अगर आप चाहते हैं थोड़ी कम पड़े तो आप ये वाली लगा सकते हैं। प्राइस दोनों की सेम होती है, ये भी तीस रुपये की मिलती है, ये भी तीस रुपये की मिलती है। बाज़ जगह पर ये पचास रुपये तक की मिल जाती है, लेकिन इससे ज़्यादा फ्रेंड्स ये नहीं मिलती। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये आप पर डिपेंड करता है कि आपने कौन सी कलर की यहाँ पर इंस्टॉल करनी है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मेरे पास सारे कलर्स हैं, ये येलो है, ये ब्लू है और ये मेरे पास एक रेड है, ये वाइट है और इसी तरीके से ये ग्रीन भी है। ठीक है, इसमें और भी कलर्स आते हैं, आप कोई भी कलर के लगा सकते हैं। मैं इस वक्त फ्रेंड्स ये येलो कलर के लगाऊंगा और सेम फ्रेंड्स इसमें भी काफ़ी ज़्यादा कलर्स आते हैं, लेकिन इनकी फ्रेंड्स लाइट थोड़ी कम होती है, इसलिए मैं यहाँ पर ये इंस्टॉल करूँगा। इसके पीछे फ्रेंड्स पहले से यहाँ पर एक डबल टेप दी हुई आती है जो कि इसमें नहीं लगी हुई, मैंने पहले भी ये यूज़ की हुई है। तो जैसे फ्रेंड्स ये इसमें लगी हुई है ना, ये देखिए सेम इसकी ऐसे यहाँ पर लगी हुई आती है। ठीक है, आपने सिंपली यहाँ से तारना होता है और ऐसे आपको चिपका देनी होती है। और ये जो इसकी टेप होती है ये काफ़ी ज़्यादा चिपकने वाली होती है। मेरे पास यहाँ पर एक्स्ट्रा पड़ी है, मैं वही लगा दूंगा। आपने जस्ट ये एक एलईडी लेनी है और आपके पास तकरीबन यहाँ पर डेढ़ फुट के आपके पास दो वायर्स होने चाहिए और आप इसको ईजिली यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। आप फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ कि इसको आपने इंस्टॉल कहाँ पर करना है, कौन सी जगह इसकी सही रहेगी। फ्रेंड्स आप बात कर रहे थे इसको हमने लगाना कहाँ पर है। बहुत से लोग इसको यहाँ पर लगाते हैं फ्रेम की इस साइड पर, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर आप इसको यहाँ पर लगाते हैं, ये देखिए, ठीक है, तो ये यहाँ पर इस तरह का जिसका फ्रेम होता है ये ज़रा राउंड में होता है, तो सही तरीके से बैठती नहीं है। ठीक है, ये देखिए अगर आप यहाँ पर लगाते हैं तो ये देखिए इसके बीच में ये काफ़ी ज़्यादा गैप आ जाता है, मतलब कि ये वाला जो किनारा है ये भी फ्रेम से टच होता है और ये वाला भी, लेकिन बीच से ये खाली होता है। तो अगर आप इसको थोड़ा सा ऊपर अगर रखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर फ्रेंड्स थोड़ा ठीक लगता है, लेकिन होता क्या है कि यहाँ पर केबल्स भी आ जाती हैं और नंबर दो इसकी जो लाइट है वो सिर्फ हेड पर पड़ेगी, जो इसका पीछे वाला हिस्सा है यहाँ पर लाइट नहीं पड़ेगी। लेकिन फ्रेंड्स जिस तरीके से मैं लगाऊंगा वहाँ पर आपके पूरे इंजन पर रोशनी पड़ेगी। अब एक दफ़ा फ्रेंड्स हम दूसरी साइड भी देख लेते हैं।
और फ्रेंड्स इस साइड पर भी ये देखिए, अगर आप यहाँ पर लगाते हैं इसको करके तो यहाँ पर ये आगे कार्बोरेटर आया था इसके, और इस तरीके से यहाँ आगे रोशनी नहीं पड़ती। लेकिन फ्रेंड्स मैं यहाँ पर टैंकी इस साइड पर लगाऊंगा, यहाँ पर करके मैं आपको इसे दिखाता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स क्या होगा कि इसकी जो रोशनी है ये यहाँ पर भी पड़ेगी और इस साइड पर भी पड़ेगी, और थोड़ी बहुत रोशनी फ्रेंड्स उस साइड पर भी जाएगी। लेकिन ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है, आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं और उस साइड पर भी लगा सकते हैं। मेरे यहाँ मकसद फ्रेंड्स वायरिंग का होता है। फ्रेंड्स मैं इस लाइट को टैंकी की ये देखिए यहाँ पर लगाऊंगा, ठीक है, इस सरफेस पे ये बिल्कुल फ्लैट है और यहाँ पर हम इसके चिपकाएंगे। और टैंकी फ्रेंड्स ज़्यादा गर्म भी नहीं होती, ठीक है, क्योंकि इसमें पेट्रोल होता है, तो यहाँ पर आप सुकून से लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं लगाऊंगा फ्रेंड्स, ये टैंकी के सिर्फ इस साइड पर लगेगा, इस साइड पर नहीं ला सकता। टैंकी होती है उसकी ये जो सरफेस होती है यहाँ से काफ़ी फ्लैट होती है और यहाँ पर फ्रेंड्स इसकी कोई जगह नहीं होती। पीछे से इसकी जो सारी है ये फ्रेंड्स यहाँ पर किनारा ही होता है, इसलिए आपने इसको बाइक के हमेशा राइट साइड पर लगाना है, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए इसी से हम लगाएंगे तो ये यहाँ पर नज़र भी नहीं आएगी और ये खूबसूरत भी लगेगी। और जो आपकी लाइट है वो आपके हेड पर भी पड़ेगी, कार्बोरेटर पर भी पड़ेगी और सेम आपके जो इंजन के पिछले पार्ट्स है वहाँ पर भी पड़ेगी। तो अब बात करते हैं इसके वायर्स और वायरिंग को लेकर। फ्रेंड्स आपको दो वायर चाहिए होंगी, किसी भी कलर की हो सकती हैं, डेढ़ फुट तक की। तो अब इसके वायर कैसे जोड़े मैं आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स कोई भी एलईडी हो उसके आगे दो वायर्स आ रही होती हैं, एक होती है इसकी पॉजिटिव की और दूसरी होती है इसकी नेगेटिव की। अब जो इसकी पॉजिटिव की है, कोई भी फ्रेंड्स एलईडी हो, चाहे ये हो या आपकी ट्यूब हो, उसके आगे एक वायर के आगे फ्रेंड्स ये रेड कलर की लाइन आ रही होनी है और दूसरी इसकी बिल्कुल प्लेन होनी है, ठीक है। रेड कलर की ये पॉजिटिव की होगी। आपने अगर फ्रेंड्स दो वायर जोड़ लेनी है किसी भी कलर की हो, मेरे पास दो वायर्स हैं, इसमें से ऑरेंज कलर की वायर है, ये मैं जोड़ देता हूँ इसकी पॉजिटिव के साथ। जब फ्रेंड्स मैं वहाँ पर मेन वायरिंग कर रहा हूँ, जब मैं बोलूँगा पॉजिटिव वायर तो फ्रेंड्स आप समझ आना कि इसकी ये वाली वायर है, ठीक है, जिसके आगे रेड कलर की लाइन आ रही है। सिंपली अगर आपको टेप है आप बाद में टेप लगा सकते हैं। मेरे पास ये छोटा सा पाइप है, ये एक होगी और सेम इस तरीके से दूसरी भी कर देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारी तैयार हो गई है। अब मेरे पास फ्रेंड्स यहाँ पर डबल टेप पड़ी हुई है, ये देखिए, तो मैं ये यहाँ पर लगा दूँगा। इसके साइज़ के मैं यहाँ पर इसको काट कर, ये फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, ऐसा नहीं कि ये बहुत जल्द उतर जाए। जब इसको हमने फाइनल लगाना होगा तब हम इसके ऊपर वाली ये वाली भी लेयर तार देंगे। चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। अब फ्रेंड्स ये जो वायर्स हैं इनको हमने यहाँ से ऐसा लेकर जाना है कि ये यहाँ पर नज़र ना आए। अब ये देखिए ये फ्रेंड्स का फ्रेम है, ये यहाँ तक, और जो इसका वाइट वाइट ये पार्ट आ रहा है ये फ्रेंड्स की टैंक है, यानी कि ये जो फ्रेम है यहाँ पर फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा जगह है, ठीक है। यहाँ से हमने वायर्स गुजारनी है और वहाँ से अपन निकाल लेनी है। ये देखिए।
और जो इसकी दूसरी साइड है यहाँ से फ्रेंड्स हम निकाल लेंगे, ठीक है। अब मैं उस साइड पर जाकर आपको दिखाता हूँ। और इस साइड से फ्रेंड्स ये देखिए, ये यहाँ से वायर्स को निकाल लेंगे, यहाँ पर नज़र भी नहीं आएगी। यहाँ पर करने के बाद सिंपली इन वायर्स को हम यहाँ पर छोड़ देंगे। वायरिंग करने के बाद में पहले हम वहाँ से जो हमारी लाइट है इसको हम यहाँ पर चिपका देते हैं, जो हमने डबल टेप यहाँ पर लगाई थी। तो फ्रेंड्स मैं इसको फ्यूल को के बिल्कुल इस साइड पर रखूँगा, ठीक है, साथ करके। आपने मेक श्योर करना है कि आपकी जगह साफ़ हो। फ्रेंड्स मैंने पहले इसको यहाँ पर लगा के देखा है, मुझे ये वाला एंगल पसंद आया है। आप चाहें तो पहले आप वहाँ से वायरिंग कर लें, जो कि मैं आगे जगह बताऊँगा। उसके बाद आप फाइनल इसको वहाँ पर स्विच ऑन करके आप फिर बाद में चलती लाइट को आप यहाँ पर कहीं भी लगा के देख लें, ठीक है, जहाँ पर आपको पसंद आए। क्योंकि ऐसा नहीं कि आपने फ्रेंड्स एक दफ़ा लगा दी, इसको टेप उतार के यहाँ पर लगा दी, उसके बाद उसी टेप को आप दोबारा लगा पाएँ, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसको दोबारा चेंज करते हैं एंगल को, तो होता क्या है कि जो आपकी टेप होती है उसकी जो चिपकने की सलाहियत होती है वो ख़त्म हो जाती है। जिसकी टेप है इसका ऊपर कवर मैं यहाँ पर इसको उतारता हूँ और सिंपली ये देखिए, और ये कहीं से बुरी भी नहीं लगती, ठीक है, नज़र आती भी नहीं है। ये आपका फ्यूल टैंक है और ये आपकी लाइट है। अब बात कर लेते हैं इसकी वायरिंग को लेकर। फ्रेंड जो लेफ्ट साइड वाला टॉप है वो आपने ओपन कर लेना है और ये देखिए ये दो वायर्स यहाँ पर आ रही होनी है, ठीक है, ये लाइट्स की, इनको मैं यहाँ से गुजार लेता हूँ ताकि ईजी हो जाए ज़रा। देखिए फ्रेंड्स एक इसकी ये वाली देखिए, ये पॉजिटिव की है और ये नेगेटिव की है, मैंने पहले बताया था। यहाँ फ्रेंड्स दो फंक्शन आप यूज़ कर सकते हैं। एक होगा आपके ब्रेक के साथ, जब भी आप अपनी बाइक की जो ब्रेक्स हैं वो प्रेस करेंगे तब आपकी लाइट चलेगी। और नंबर दो, अगर आप चाहते हैं कि चाबी ऑन करने के साथ ही कोई लाइट चल पड़े तो उसका जो कनेक्शन है वही फ्रेंड्स आप इस साइड से कर सकते हैं। दोनों मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। इन दोनों फंक्शन के लिए फ्रेंड्स आपको जो एक वायर है इनको तो आपने फ्रेंड्स क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपने जो नेगेटिव वायर है इसको आपने दे देना नेगेटिव करंट है। अब आपकी बाइक की फ्रेंड इस साइड पर कोई जगह वायर नजर आती है ना ग्रीन कलर की, उसके साथ आपने जो आपकी एलईडी की नेगेटिव वायर है वो आपने वहाँ पर जोड़ देनी है, ठीक है, उस ग्रीन वायर के साथ है। मैं बेसिकली क्या करूँगा फ्रेंड्स, जो मेरा नेगेटिव वायर है इसका जब क्लिप है इसको मैं बाहर निकालता हूँ। मैं फ्रेंड्स कोई भी कहीं भी कटिंग वगैरह नहीं करता, ठीक है। सिंपली क्या करूँगा कि ये देखिए, ये एक जो वायर है इसकी, ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो यहाँ पर होंडा वाले की डबल आ रही होती है, ठीक है, यहाँ पर मैं इसके हल्का सा इसको टच दे दूँगा। फ्रेंड्स ये यहाँ पर इस तरीके लगी रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसको, ठीक है। आपने ऐसा नहीं करना कि आप यहाँ पर कट लगा के फिर काट दें, क्योंकि बाद में फ्रेंड्स अगर आप उतार नहीं पाए तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। तो ये देखिए एक इसका मैंने यहाँ पर दे दिया है और सिंपली ये मैं इसको यहाँ पर ऐसे लगा दूंगा, ठीक है। ये एक आपकी मजबूती से लग गई है। अब ये दूसरी वायर है। अब पहले बात कर लेते हैं, अगर आपने अपनी बाइक की जो ब्रेक दबाने पर इंजन की लाइट चलानी है तो उसके लिए क्या करना पड़ता है। सिंपली फ्रेंड ये देखिए दो वायर्स आ रही होनी है, ये इसका जो स्विच है नीचे से, ये स्विच है इसका ब्रेक स्विच है, यहाँ से आती तो दो वायर्स आ रही होनी है, एक इसके यहाँ पर कलर होना है, ग्रीन कलर की वायर होनी है, लेकिन इसके ऊपर येलो कलर की हल्की सी लाइन आ रही होगी यहाँ पर, ठीक है, येलो कलर की लाइन आ रही होनी है, ठीक है, ये यहाँ पर जा रही होनी है सेम इसी कलर में। इसके भी ये देखिए ग्रीन कलर की वायर है और यहाँ पर इसकी लाइन जा रही होनी है येलो कलर की।
अब अगर फ्रेंड्स आप चाहते हैं यहाँ पर कि आपने ब्रेक दबाने पर चलाना है तो सिंपली जो दूसरी वायर है उसको आपने यहाँ पर पिछली आपने नहीं तारनी, यहाँ पर आपने लगा देनी है, ठीक है। तो ये जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन क्या बनेगा कि आपकी जो ब्रेक्स हैं वो दबाने पर आपकी लाइट चलेगी। अब अगर आप चाहते हैं कि नहीं आपने इसको डायरेक्ट चाबी ऑन करने पर यहाँ पर चलाना है, उसके लिए आपने इस वायर को उतारना है और आपकी बाइक के यहाँ पर कोई भी प्योर ब्लैक, ठीक है फ्रेंड्स, प्योर जो ब्लैक हो, कोई ऊपर लाइन ना आ रही हो, प्योर ब्लैक कलर की कोई भी वायर आपको नजर आती है वहाँ पर आपने लगा देना है। अब प्योर ब्लैक कलर की वायर एक यहाँ पर भी होती है ब्रेक स्विच की, तो आपने इसके साथ अगर आप ब्रेक स्विच की जो ब्लैक कलर की वायर आ रही है, ठीक है, इसके साथ अगर आप जोड़ देते हैं ये वाली, तो होगा क्या कि आपकी जो इंजन की लाइट है ये आपकी चलेगी चाबी ऑन करने पर डायरेक्ट है। और अगर आप ब्रेक स्विच की दूसरी वायर है, ये देखिए ग्रीन कलर की उस पर लाइन आ रही है येलो कलर की, इसके साथ अगर आप टच करते हैं तो आप ब्रेक दबाने पर आपकी लाइट है वो चलेगी इंजन की। फ्रेंड्स मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप इसको ब्रेक के साथ लगाएं, ठीक है, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि इसको एक थोड़ा डायरेक्ट यहाँ पर कर रहा हूँ ताकि जब भी मैं इसके चाबी ऑन करूँ तो ये चल पड़े, ताकि मैं आपको आसानी से जो लुक है वो आपको दिखा सकूँ। तो ये देखिए मैं इसको यहाँ पर हल्का सा इसको टच दे दूँगा, आप चाहें पिछली बार निकाल कर उसके साथ आप मिलाकर इसको अच्छे से लगा सकते हैं। अब इसमें होगा क्या कि जैसे ही फ्रेंड्स मैं इसके स्विच ऑन करूँगा तो ये चल पड़ेगी। आप फ्रेंड्स इसका ब्रेक के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा इसकी लुक भी दिखानी है बाद में, इसलिए मैं बार बार ब्रेक प्रेस करूँगा तो उसी तरीके से कैमरा फोकस नहीं होगा। वैसे अगर मैं इसको चाबी ऑन करूँगा तो इस तरीके से इसका डायरेक्ट चलता रहेगा। अब मैं टापे को बंद करता हूँ और स्विच को ऑन करता हूँ। तो फ्रेंड्स सिंपली मैं स्विच को यहाँ पर ऑन करता हूँ और ये देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत यहाँ पर लग रही है। तो एक फ्रेंड्स की लुक आप अंधेरे में भी देख लें, ठीक है, काफ़ी खूबसूरत लगती है। तो बस फ्रेंड्स यही थी आज की वीडियो। मेरा नाम है TAYYAB AZiZ। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks and bye bye.